मुझे वर्ल्ड रिकॉर्ड तोड़ना है, मुझे वर्ल्ड रिकॉर्ड तोड़ना है।
रातों की नींद उड़ गई मेरी और प्रसून जी की।
ये movie जो है ये आने वाली जनरेशन जो है उसको इंस्पायर करने के लिए।
ये बहुत हमारी खुशकिस्मती है कि आज हमारे साथ Milkha Singh जी हैं। उनके ऊपर एक film बन रही है Bhaag Milkha Bhaag, directed by Rakeysh Omprakash Mehra and Farhan Akhtar will be playing Milkha Singh. आपके ऊपर ये film बनाई जा रही है Bhaag Milkha Bhaag एंड आप एक बहुत बड़ी इंस्पिरेशन रहे हैं पूरी हिंदुस्तान के लिए।
हाँ, ये ये सही बात है कि मैंने अभी आप लोगों को वहाँ जिक्र किया था। ये movie जो है ये आने वाली जनरेशन जो है उसको इंस्पायर करने के लिए है। Milkha Singh को दौड़े हुए करीबन कुछ साठ साल हो गए हैं और साठ सालों के अंदर सौ करोड़ सौ करोड़ आबादी में से हम एक और Milkha Singh पैदा नहीं कर पाए। तो हमेशा जिस फंक्शन पे मैं जाता हूँ Milkha Singh के बारे में बहुत कुछ कहा जाता है, मगर मुझे इस चीज़ का दुख है कि जो गोल्ड मेडल मेरे हाथ से गिर गया सिक्सटी के अंदर, रोम ओलंपिक के अंदर, वो मैं ये चाहता हूँ कि इन इन सौ करोड़ आबादी में से कोई ना कोई बच्चा ऐसा उठे जो आके उठ के जो जो गोल्ड मेडल मेरे हाथ से गिर गया वो जाके ओलंपिक खेलों में ले, ताकि हमारे तिरंगा झंडा जो है एथलेटिक के अंदर स्पेशली आपको मालूम होना चाहिए जब से हमारा देश आज़ाद हुआ है तब से लेके अब तक हम एथलेटिक में गोल्ड मेडल नहीं जीत पाए। एथलेटिक के अंदर गोल्ड मेडल जीतना जो है वो सबसे बड़ी बात है। ये ठीक है बॉक्सिंग में हमने ले लिया, रेसलिंग में हमने ले लिया और गेम्स के अंदर वेट लिफ्टिंग में हमने ले लिए मेडल, शूटिंग में ले लिए, मगर एथलेटिक के अंदर आज तक हमें मेडल नहीं मिल पाए। दुनिया में मैंने 80 इंटरनेशनल रेसेस दौड़ी हैं, 80 में से 77 जीती हैं और वो 77 रेसेस जीतने के बाद लोग ये समझते थे कि रोम ओलंपिक जो है Milkha Singh वहाँ पे गोल्ड मेडल जीतेगा और कोई नहीं जीत सकता। अंदाज़ा हो जाता है अगर एक आदमी रोज़ जीत रहा है, रोज़ जीत रहा है, इंटरनेशनल रेसेस जीत, बहुत अच्छा था और हमने चारों ने ओलंपिक रिकॉर्ड तोड़ा, वर्ल्ड रिकॉर्ड तोड़ा, मगर मेडल नहीं ले पाया।
सेमीफाइनल्स में आपका परफॉर्मेंस बहुत अच्छा था।
मुझे याद है कि ये जो लड़का था मेल स्पेंस, साउथ अफ्रीका का, जो थर्ड आया रोम ओलंपिक के अंदर, इसको मैंने बीट किया था कॉमनवेल्थ गेम्स के अंदर, कार्डिफ के अंदर 58 में। ये बहुत अच्छा दौड़ रहा था उस time, he was the world record, actually world record holder यही लड़का था। किस्मत की बात थी कि मेरे से गलती हो गई रेस के अंदर कि जिस रिदम के अंदर मैं जा रहा था वो 250 मीटर के ऊपर जब मैं पहुंचा 250 यार्ड पे, तो मैंने सोचा कि Milkha Singh, मैं आगे था सबसे, तो मैंने दिमाग में सडनली ये बात आ गई कि Milkha Singh you are running too fast, हो सकता है कि आप रेस ना ख़त्म कर पाओ।
तो वो जो रिदम जिसके अंदर मैं स्पीड के अंदर जा रहा था, उस स्पीड को मैंने ब्रेक किया। वो जब ब्रेक किया तो बस किस्मत का सितारा वहीं पे डूब गया।
Farhan, जिस तरीके से आज Milkha जी ने बताया कि कैसे उनको खून की उनको उल्टियाँ आती थी एंड इवन यूरिन से उनको ब्लड जैसे आ चुका है, that must have been like really really hard work. And Rakeysh said that 99 वो राउंड्स लगाते थे जबकि उनको 10 राउंड लगाने होते थे। Whatever, you are just ready for all the all the gruelling hard work, physical hard work specially as well.
हाँ, जो ट्रेनिंग है वो मतलब बिल्कुल जारी है, रोज़ कर रहे हैं। I am working with coach Melvin जो सेंट्रल रेलवेज के एथलीट्स को कोच करता है। He is very very good. Actually Milkha Singh ji मिले भी हैं उनसे, वो आए थे प्रियदर्शनी पार्क में, दे मेट। उन्होंने उनके साथ uh, जो आइडियाज़ थे उनके, जो ट्रेनिंग की टेक्निक्स थे, they they exchange some ideas as well. The thing जो सबसे इंस्पिरेशनल बात ये really what it is is what you hear from Milkha Singh ji from his mouth, you know what he speaks about. जैसे उन्होंने ट्रेनिंग की, उन्होंने हमसे ये भी कहा कि वो 400 मीटर दौड़ते थे और दे हैड टू स्टॉप, और जॉगिंग रिकवरी उनकी एक स्लो जॉग में होती थी और जैसे ही वापस स्टार्टिंग लाइन पे आते थे तो गो अगेन, और ऐसे उनके टाइमिंग नोट किए जाते थे।
बिल्कुल
और उन्होंने मुझसे कहा कि जब चार राउंड ऐसे चार चक्कर या हो जाते थे तो everyone used to collapse on the floor, और कोच आके कहता था कि अब कौन भागे भागेगा दो और, और round, and the only person used to say कि मैं भागूंगा used to be Milkha Singh ji. So that to me is very very inspiring कि जो एक डेडिकेशन है कि जैसे कहते हैं कि मुझे वर्ल्ड रिकॉर्ड तोड़ना है, मुझे वर्ल्ड रिकॉर्ड तोड़ना है, I have started thinking कि मुझे Milkha, Milkha Singh बनना है, मुझे Milkha Singh बनना है।
Very very.
I think that is very very crucial and I get that truly. I mean only for him, for me of course as an actor it's a great challenge to play the part. It is a wonderful wonderful part to be given the opportunity to play. So I'm very excited about that. The level of excitement that is coming, the inspiration that yes, it has to be perfect to the T has come from, from his words.
One of the very few film makers जो कि बॉक्स ऑफिस रिकॉर्ड से ज़्यादा कुछ कंट्री में चेंज लाना चाहते हैं, दैट इज़ Rakeysh Mehra. कुछ बताएं आप इस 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 कहानी के बारे में। आज किसी ने पूछा था आपसे कि आपने पिछले एक साल से आप कहानी पे काम कर रहे हैं, now it's it's going to be starting. कैसा आपका तजुर्बा रहा है आपका पूरी कहानी पे काम करने का? प्रसून जोशी ने पहले भी आपके साथ में काम किया हुआ है,
जब हम लोग ये कहानी में घुस रहे थे, आ, मैं और प्रसून जी, और प्रसून जी ने आ, हम Milkha Singh जी को मिलने आए चंडीगढ़। पहली एक दो मीटिंग्स तो आ, एक दूसरे को जानने में निकल गई। फिर जैसे हमें पता चला इनकी लाइफ के बारे में और इनकी मुँह जुबानी पता चला, मेरी तो रातों की नींद उड़ गई, मेरी और प्रसून जी की। यहाँ करीब हमने डेढ़ साल बिताए चंडीगढ़ में, आते जाते, ये नहीं कि यहाँ के रह गए, तो महीने में हम पाँच छः दिन आ ही जाते थे, बाकी फिर बॉम्बे जाके काम करते थे। बहुत मुश्किल होता है इसको शब्दों में बोलना कि इनकी कहानी इतनी इंस्पायरिंग है, इतने हार्ड वर्क के बारे में है।
आपने कुछ फिक्शनलाइज भी किया है अप, अपनी कहानी में?
जब भी कोई film बनाते हैं तो उसको film की लैंग्वेज में डालना ही होता है। तो the fact that you are making a film और कैमरा इज़ रोलिंग और उस पर म्यूज़िक है और लोग डायलॉग्स बोल रहे हैं, तो वो अप, अपने आप में एक तरीके से फिक्शनलाइज हो ही जाता है। उसका एटीट्यूड ही ऐसा होता है, film की लैंग्वेज ही ऐसी है कि there is a suspension of disbelief. सारे के सारे scenes, beginning, middle, end, is all inspired by his life and time.